The force F acting on a particle of mass m is indicated by the force time graph shown below. The change in momentum of the particle over the time interval from 0 to 8 second is, देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें एक ग्राफ दिया गया है, ठीक है। ग्राफ कुछ क्या है, ऐसा है, यहाँ से इधर ऊपर गया, फिर वो सीधा नीचे आया, फिर यहाँ पे एक स्क्वायर फॉर्म करता है, उसके बाद ये फिर ऊपर जाता है और सम रेक्टेंगल फॉर्म करता है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम नीचे कर लेते हैं, एक सेकेंड। तो ये कुछ ऐसा है, है ना। तो ये वाला जो हमें आप ग्राफ में देखेंगे तो ये वाला कितना दिया गया है, ये थ्री दिया गया है, और ये वाला जो टॉप है ये कितने में दिया गया है, ये सिक्स में दिया गया है, राइट। और इधर नीचे की तरफ कितना में दिया गया है, माइनस थ्री पे दिया गया है। अब देखिए ये जो ये किसका है, एक्सिस फोर्स का है और ये टाइम का है। तो एरिया जो होता है, area under F T graph होता है, वो क्या होता है, वही तो हमारा मोमेंटम होता है, राइट, चेंज इन मोमेंटम, ठीक है। तो हमें बस एरिया निकालना है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका एरिया निकालेंगे, ठीक है। तो इसका एरिया अगर निकाला जाए तो क्या होगा, वो ट्रायंगल है तो एरिया ऑफ द ट्रायंगल क्या हो जाएगा, one by two into base. Base कितना है, यहाँ से लेके आप ग्राफ देखिए, यहाँ पे पॉइंट पे कितना दिया गया है, टू दिया गया है, इधर कितना दिया गया है, फोर, और यहाँ पे फाइनली क्या है, एट है। तो यानी कि बेस कितना है, टू है, और हाइट कितना है हमारा, हाइट है सिक्स। तो ये टू से टू कट जाएगा, निकलेगा सिक्स। उसके बाद ये स्क्वायर है, इस स्क्वायर का हम निकालेंगे, स्क्वायर का एरिया अगर निकालते हैं तो बेस लेंथ इंटू हाइट होता है। तो यहाँ पे लेंथ कितना है, फोर माइनस टू, टू है, और हाइट कितना है, देखिए थ्री है, माइनस थ्री। तो यहाँ पे हम थ्री लिख देते हैं अभी के लिए, और ये बन जाता है सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पे ऊपर में ये रेक्टेंगल पे आइए, इस रेक्टेंगल का जो एरिया होगा वो कितना होगा, ये एट माइनस फोर कितना होता है, फोर होता है, राइट। तो लेंथ इसका कितना है, फोर है, और हाइट कितना है, थ्री है, तो यानी कि ये हो गया ट्वेल्व। तो टोटल कितना होगा, देखिए ये वाला क्या होगा, ये माइनस होगा, है ना, माइनस हो जाएगा क्योंकि ये नीचे की तरफ है, तो इसको हमें माइनस करना होगा, तो इससे ये कट जाएगा और बचेगा क्या, ट्वेल्व। तो हमारा जो आंसर है वो कितना है, ट्वेल्व न्यूटन सेकेंड। और ये कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन थ्री। तो ऑप्शन थ्री जो हमारा है वो राइट आंसर है, ओके।